हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class12 की हिंदी की पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो से एक कविता को पढ़ेंगे। कविता का नाम है कैमरे में बंद अपाहिज। यह कविता रघुवीर सहाय जी ने लिखी है, जो कि उनके कविता संग्रह लोग भूल गए हैं से ली गई है। रघुवीर सहाय खुद ऑल इंडिया रेडियो और नव भारत टाइम्स जैसे अखबारों के लिए काम कर चुके हैं और इस कविता के माध्यम से उन्होंने उन तमाम निर्माताओं और टीवी चैनलों पर कटाक्ष किया है जो कि लोगों की भावनाओं से खिलवाड़ करते हैं और अपने मुनाफे के लिए लोगों की भावनाओं से खेलते हैं। तो कविता कुछ इस प्रकार है। हम दूरदर्शन पर बोलेंगे, हम समर्थ शक्तिवान, हम एक दुर्बल को लाएँगे एक बंद कमरे में, उससे पूछेंगे तो आप क्या अपाहिज हैं, तो आप क्यों अपाहिज हैं, आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा, देता है। तो अपाहिज का मतलब होता है विकलांग या ऐसा व्यक्ति जिसके शरीर में कोई कमी हो। उदाहरण के लिए हम एक ऐसे व्यक्ति को मान के चलते हैं जिसका हाथ कट गया हो या बचपन से ही एक हाथ ना हो। तो वो कहते हैं कि जो टीवी के निर्माता होते हैं उनकी पटकथा यानी कि जो स्क्रिप्ट होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है कि वह कहते हैं कि जब शुरू में एक एंकर बोलेगा, हम एक हम समर्थ शक्तिवान, समर्थ यानी कि सब कुछ करने में सक्षम है, लेकिन आज हमारे बीच स्टूडियो में एक ऐसा व्यक्ति है जो कि एक दुर्बल यानी कि कमज़ोर है, उसमें कोई शारीरिक रूप से कमी है। तो जो एक आम इंसान अच्छे से जल्दी जल्दी जो काम कर लेता है वह काम करने में उसे बहुत दिक्कत होती है, परेशानी होती है, तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इस तरीके से वो जो शो है उसकी शुरुआत करते हैं, कार्यक्रम ऐसे शुरू होता है। तो कहते हैं एक बंद कमरे में उससे किस तरीके के सवाल पूछे जाएँगे, उससे सबसे पहले पूछा जाएगा तो आप क्या अपाहिज हैं, जबकि साफ सी बात है अगर उसका हाथ कटा हुआ है या पैर में कोई कमी है जो कि साफ देखी जा सकती है, फिर भी एंकर उससे सवाल करता है, प्रश्न करता है, सवाल करता है कि क्या आप अपाहिज हैं, यानी कि उसका मजाक उड़ाने जैसा है। फिर वह उससे पूछते हैं तो आप क्यों अपाहिज हैं, यानी कि आपके जो विकलांग होने का कारण है क्यों है, ठीक है। इस तरीके से पूछता है जो कि उसके अंदर उसकी उन तमाम यादों को ला देता है जो कि जिसके बारे में बात करना नहीं चाहता या भूल जाना चाहता है, या उसे बार-बार याद दिलाया जाता है कि तुम में कोई कमी है। लेकिन फिर भी वह प्रश्नकर्ता यही नहीं रुकता और उनसे आगे सवाल पूछता है, आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा, देता है, यानी कि ये जो आप में कमी है ये आपको हमेशा तकलीफ देती होगी, इसके कारण आपको बहुत परेशानी होगी। इस तरीके से उनसे सवाल करता है और उनकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ करता है। और उस प्रश्नकर्ता के साथ जो कैमरामैन होता है वो बार-बार उस अपाहिज व्यक्ति के चेहरे पर कैमरे का फोकस लेके जाता है ताकि उसके जो भाव भंगिमा है यानी कि जो फेशियल एक्सप्रेशन है उसे कैप्चर कर सके और लोगों तक उसके चेहरे को दिखाए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की सहानुभूति के माध्यम से अपनी टीआरपी बढ़ा सके।
ये जो कोष्टक में लिखा है, कैमरा दिखाओ इसे बड़ा बड़ा, ये जो प्रश्नकर्ता होता है, एंकर होता है, उसके मन की बात होती है। तो जैसे जैसे वो सवाल पूछता है, कैमरामैन उसी प्रकार उस अपाहिज के चेहरे पर फोकस करता है। फिर वह आगे लिखते हैं, हाँ तो बताइए आपका दुख क्या है, जल्दी बताइए, वह दुख बताइए, बता नहीं पाएगा। तो वो उस अपाहिज से पूछेंगे कि आपकी क्या तकलीफ़ है, आपको कैसा कष्ट होता है, ठीक है, लेकिन वो बता नहीं पाएगा। फिर वह उस पर दबाव बनाते हुए बोलेंगे, सोचिए, बताइए, आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है, कैसा यानी कैसा लगता है, यानी कि आपकी पीड़ा को किस प्रकार आप व्यक्त करते हैं, ठीक है, दूसरे काम आसानी से कर सकते हैं, आप नहीं कर पाते तो आपको कैसा महसूस होता है। फिर उन्हें कुछ उदाहरण भी देंगे इशारों के माध्यम से। तो वही बात इस कोष्टक में लिखी है, हम खुद इशारे से बताएंगे कि क्या ऐसा सोचिए, ठीक है, बताइए, थोड़ी कोशिश करिए। तो इस तरीके से वो और दबाव बनाएंगे कि जैसे एक व्यक्ति का हाथ कटा है तो आप शुरुआत में दूसरों को बाइक चलाते देखते होंगे तो आपको बहुत बुरा लगता होगा, आप छोटे मोटे काम नहीं कर पाते होंगे, आपको बुरा लगता होगा। तो इस तरीके से क्रिकेट नहीं खेल पाते होंगे, आपको बुरा लगता होगा। तो इशारे करते हैं और उसे वो सब चीज़ें याद दिलाते हैं जो वो कर नहीं सकता। थोड़ी कोशिश करिए, यह अवसर खो देंगे, ठीक है, तो आप नहीं बता पाएंगे तो आपका यह मौका चला जाएगा। इस तरीके से वो मन में सोचता है कि जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। आप जानते हैं कि कार्यक्रम रोचक बनाने के वास्ते हम पूछ पूछ कर उसको रुला देंगे, इंतज़ार करते हैं आप भी उसके रो पड़ने का करते हैं ना। तो यहाँ पर बताया है कि उस व्यक्ति के रोने का जो दर्शक है वो भी इंतज़ार करता है। तो यहाँ कोष्टक में उस प्रश्नकर्ता के मन की बात है, यह प्रश्न पूछा नहीं जाएगा कि जो जनता है वो भी यही चाहती है कि वो सामने वाला व्यक्ति जिससे पूछा जा रहा है उसकी तकलीफ़ों के बारे में जब उसे याद दिलाया जाए तो वो रो पड़े और उसकी पीड़ा सामने आए और जो जनता है वो उनके प्रति संवेदनशील बने। लेकिन वह इतनी क्रूरता होती है, इस तरीके के सवाल पूछते हैं कि वो खुद संवेदनहीन हो जाते हैं और भूल जाते हैं कि वह संवेदनशील लोगों को बनाने जा रहे हैं। फिर हम पर्दे पर दिखलाएंगे फूली हुई आँख की एक बड़ी तस्वीर, बहुत बड़ी तस्वीर, और उसके होठों पर एक कसमसाहट भी। आशा है आप उसे अपनी अपंगता की पीड़ा मानेंगे, ठीक है। तो होता ही है कि जब वो रोने लग जाता है, उसकी आंखों में आंसू आने लगते हैं, तो उस आंखों को दिखाते हैं बड़ी बड़ी, होठ कांप रहे होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दिखाते हैं और तब जाके वो भरोसा दिलाते हैं जनता को कि इनकी जो अपंगता है, जो शारीरिक कमी है, ठीक है, वो उन्हें कितनी तकलीफ़ देती है। लेकिन अगर वह व्यक्ति नहीं रोता, एक और कोशिश, दर्शक धीरज रखिए, देखिए हम दोनों एक संग रुलाने हैं।
आप और वह दोनों। ठीक है तो इस तरीके से उनकी कोशिश होती है, अगर वो ना रोए तो आगे और प्रश्न करते जाते हैं और सवाल पूछते हैं और इसी श्रृंखला में कोशिश करते हैं कि वह व्यक्ति रो जाए। उनकी ये कोशिश होती है कि जो अपाहिज व्यक्ति है, जब वह रोए तो उसको देखकर दर्शक भी साथ साथ उसके दर्द को अपना दर्द समझे और रोने लग जाए, तो भी उनका जो जो कार्यक्रम है वो सफल होता है। कैमरा बस करो, नहीं हुआ, रहने दो, पर्दे पर वक्त की कीमत है, अब मुस्कुराएँगे हम। जब होता ही है कि वो सामने वाला व्यक्ति नहीं रोता, ठीक है, तो जो कार्यक्रम बना रहे होते हैं उन्हें पता है कि उनको टीआरपी मिलेगी तभी उनका शो चलेगा, तो कहते हैं कि पर्दे पर वक्त की कीमत है। तो यहाँ पर पता चलता है कि वो इस तरीके के शो केवल अपने व्यवसाय के लिए बनाते हैं, अपने मुनाफे के लिए बनाते हैं, उनको उस अपाहिज व्यक्ति से कुछ लेना देना नहीं है। तो अब वो शो को इस तरीके से ख़त्म करते हैं, अब मुस्कुराएँगे हम, देखिए यह व्यक्ति कितनी पीड़ा से उभर कर आए हैं, फिर भी इनके चेहरे पर इतनी मुस्कान है, अगर यह कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं। तो इस तरीके से वो शो को एक नया रुख दे देते हैं। फिर वह इस तरीके से ख़त्म करते हैं, आप देख रहे थे सामाजिक उद्देश्य से युक्त कार्यक्रम, बस थोड़ी ही कसर रह गई, धन्यवाद। यानी कि उसके जो मन की बात है कि जो वो चाहते थे वो नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन और जो कार्यक्रम है वो समाज के लिए बनाया गया है ताकि लोगों को ऐसे लोगों से एक सहानुभूति हो और के प्रति संवेदनशील बने। तो इस तरीके से वो कार्यक्रम को ख़त्म करते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने व्यंग्य किया है कि किस प्रकार आजकल लोगों की भावनाएँ ख़त्म होती जा रही हैं और वो दूसरों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करते हैं और जो अपंग व्यक्ति हैं उनका मजाक बनाते हैं और दूसरों की भावनाओं को बेचते हैं।